जे काल बहरो जे घुरा मैतां तरिक देती आप सब के लिए बहुत ही अच्छी वीडियो लिकर आया हूँ इस वीडियो के अंदर एक बहुत ही दुरलब जानकरी दी जा रही है हमने बहुत सारी वीडियो के अंदर बताया है मारन प्रयोग कैसी किया जाता है हमने अपने जीवन काल में अने को बार मारन प्रयोग किया भी है परन्तु मारन प्रयोग करना कितना उचित है क्या मारन प्रयोग करना ही आखरी विकल्प है नहीं देखिए एक उच्छी कोटी का तांत्री की मारन प्रयोग कर सकता है पहली बात तू ये समझे लेजिए अगर दुनिया में हर वेक्ती मारन परियोग कर पाता तो इस दुनिया में लोग ना बचते मारन परियोग का क्यारत है मारन परियोग करत है किसी भी परकार के जादू तांत्रिक किरिया टोने टोटके से किसी इंसान को जानगी हानी पोचाना ये इसकी परिभासा है बहुत सारे लोग अपनी अलगलग परकार की सिद्ध्यों का परियोग मारण में करते हैं परन्तु जयादातर देखने को मिलता है कि वो लोग असफल रहते हैं बहुत सारे लोग खुद से परियोग करते हैं परन्तु वोग असफल रहते हैं याद रखें अगर किसी वेक्ति के भागी में उसका जीवन अधिक लिखा है मान लो किसी आदमी की आयू लगबग 96 साल है उसकी जनम कुन्डली भी यही कहती है कि वह 96 साल जीएगा और उस वेक्ति की मिरत्यू का समय 96 वर्स है और कोई वेक्ति सोचता है कि उनके उपर मारन परियोग करेंगे तो याद रखें उच्च कोटी का तांतरिकी उस वेक्ति के उपर मारन परियोग कर सकता है मारन परियोग का अर्थ है कि उसके भागे में जो चीज लिखी है उसे बदल तक देने की शम्ता रखना यानि कि जो उसके भाग्य में लिखा है उस तक को बदलने की शम्ता रखना काले भेरों के किरपा से देत्य संप्रदाय ये शम्ता रखता है परन्तु अपनी शक्ति का व्याख्यान नहीं करता यदि देत्ती सरकार चाहे तो किसी भी बेक्ती का मारन परियोग कर सकती है परन्तु परमात्मा के बनाए हुए नियमों को देत्ती सरकार भी मानती है बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं कि मारन परियोग अगर उनके उपर मारन परियोग हो गया हो तो कैसे पता करें मारन प्रियूग कई परकार का होता है यदि मान लोक किसी वेक्ति की अचानक से तविद खराब हो जाती है उसके सरीट के अंदर अजीब सी बेचय नहीं रहती है उसके सांस फूलने लगते हैं उसे अजीव वजीव से साहे देखने लगते हैं सपने में कोई उसका गला घोटता है जब वो सोता है तो उसकी आख खुलती है तो वो अपना आपको किसी ऐसे दुरजन इस्थान पर पाता है जहां विराना होता है जब सपने में कोई चीज़ उसे चोट पुचाती है तो जब उसकी आख खुलती है सच में उसके सरीर पे चोटों की निशान होते है ये एक परकार का मारण परियोग है इसमें किसी चीज़ को उस वेक्ति के पीछे लगा दिया इसमें उस वेक्ति ने अपनी विद्या का परियोग करके कुछ बुरी शक्तियों को किसी वेक्ति के पीछे लगा दिया इसे मारण कहना उच्चित नहीं है परन्तो ये भी एक परकार का मारण है ये मारण की मारणी के शेत्र में आता है दूसरी आते हैं किसी वेक्ति का दम गुटता है उसे चुबन होती है ये दि किसी वेक्ति के सीने में माथे में अजीब सी चुबन होती है उसका दम गुटता है उसे मूँ के अंदर धूए और खून का स्वाद आता है तो इसका भी ये अर्थ है कि उस वेक्ति के उपर मारान पर योग किया गया है तीसरा वेक्ति एक वेक्ति अच्छा भला सोया बिल्कुल अच्छे से सोया भोजन करके फिर उठा नहीं यानि कि उसकी मिरत्ति हो गई ये भी एक मारान है परंतु कोई वेक्ति सोया और किसी तीवर किरिया के माध्यम से किसी उच्छ कोटि के तांत्रिक ने उसके उपर मारान परयोग किया उस इस्तिति में उस वेक्ति की मौत हो गई ये सबसे बड़ा मारान परयोग होता है इसके अंदर तांत्रिक अनेको प्रकार की विध्याओं का प्रियोग करता है, जिसके अंदर अलग-अलग प्रकार के यंत्र, मुर्दे, बहुत सारी चीजों का प्रियोग करता है, अपनी सिध्यों का प्रियोग करकर, भैबे बेक्ति अगर किसी के उपर मारन प्रियोग करता और अपनी सिद्धे को उसके उपर छोड़ता है। उस इस्तिति में अगर ये मारण परयोग चूक जाए, तो उस तांत्रिक की भी मौके पर ही मौत हो सकती है। लेकिन अगर ये परयोग चल जाए, तो जिस व्यक्ति पर ये परयोग किया जाता है, उस व्यक्ति की मौत ततकाल परभाव से हो जाती है। करते रहते हैं, जिस परकार हम ऐसी सकतियों का परयोग करते रहते हैं, हो सकता है लोगों को हमारी तीगी जानकारी अच्छी लगी हो, यदि सभी को हमारी जानकारी अच्छी लगी है, तो हम चाहेंगे इस वीडियो को लोग लाइक करें, और इस वीडियो की नीचे कमेंट करें और कुछ और पूछना हो तो हमसे प्रस्न करें